And Marwar dynasty. Marwar dynasty में we studied the Rathores of Jodhpur and the Rathores of Bikaner. Rathores of Bikaner हमने कल कवर किए थे। आज हम Chauhan dynasty शुरू करेंगे। इससे पहले we have already covered the ancient civilizations and the history of Rajputs as well. तो जिन्होंने पुरानी वीडियोस नहीं देखी हैं आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, आपको इजीली मिल जाएंगी। And these videos are very useful for the English medium students जिनको हिंदी में नोट्स समझ नहीं आते हैं तो वो इन वीडियोस को ज़रूर देखें। And yes, this is the authentic book of Rajasthan board of secondary education Ajmer, तो ये rpsc की ही बुक है, so you can easily trust this videos. चलिए, Chauhan dynasty of Shakambhari and its prominent rulers. जैसे कि हमने देखा कि राजपूत्स एंड राठौड़्स के ओरिजिन में कॉन्फ्लिक्ट है, डिस्प्यूट्स हैं, सिमिलरली यहाँ पर भी डिस्प्यूट्स हैं हिस्टोरियंस के बीच में कि Chauhan dynasty का ओरिजिन कैसे हुआ। नाउ वैष्णवली या जो ख्यात्स हैं उसके अंदर कहा गया है कि ये अग्निकुल से बिलोंग करते हैं, मीन्स वही ये कि यज्ञ हुआ और वहाँ से इनका उत्पन्न हुआ। गौरी शंकर हीराचंद ओझा ये कहते हैं कि ये क्षत्रिय हैं। एंड एक आपको अचलेश्वर टेम्पल का इंस्क्रिप्शन मिलेगा जहाँ पे जो चौहान्स हैं उनको चंद्रवंशी कहा गया है। तो ये आपको ध्यान रखने हैं, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट कि किसने क्या कहा है। एक बार दोबारा मैं रिपीट कर देती हूँ। एंड येस, रिवीजन वीडियो भी आएगी, जैसे ये चैप्टर अपना फर्स्ट ख़त्म हो जाएगा तो इसकी पूरी रिवीजन वीडियो आएगी जहाँ पे आपको फर्स्ट पेज से लेके जितने भी पेजेस होंगे, आई थिंक 37 पेजेस तक हैं आ, जो फर्स्ट चैप्टर है, तो वो आपको कंप्लीट एक वीडियो में भी प्रोवाइड किया जाएगा because revision is very important. चलिए, तो डिस्प्यूट ये है कि बेसिकली कि कहाँ से इनका उत्पन्न हुआ, तो अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग बात कही है। ख्यात्स में ये लिखा हुआ है कि अग्निकुल को बिलोंग करते हैं, मीन्स ये अग्निकुल हैं। गौरी शंकर हीराचंद ओझा ये कहते हैं कि ये क्षत्रिय हैं। अचलेश्वर का जो टेम्पल इंस्क्रिप्शन है वो ये कहता है कि ये चंद्रवंशी हैं। वहीं डॉक्टर दशरथ शर्मा ये कहते हैं कि ये ब्राह्मण्स हैं, ब्राह्मणिकल इनका ओरिजिन से ये बिलोंग करते हैं। बिजोलिया का जो रॉक एडिक्ट है वहाँ पर जो वासुदेव हैं जिन्होंने सांबर लेक को बनाया था, उनको फाउंडर माना जाता है। दैट शाकंभरी के जो चौहान हैं उनके जो फाउंडर हैं दैट इज़ वासुदेव। कहाँ लिखा है? बिजोलिया का जो रॉक एडिक्ट है उस पर लिखा गया है 551 एडी के आसपास। उन्होंने अपना करियर एज अ वैसल शुरू किया था। गुर्जर प्रतिहार के वो वैसल थे। वैसल मीन्स कि आप किसी के अंडर काम करोगे एंड उसके बदले में आपको प्रोटेक्शन वगैरह प्रोवाइड की जाती थी। So he basically started his career in that way. कौन? वासुदेव। लेकिन बाद में गुवक जो वन है उन्होंने इनको वैसलहुड से फ्री कर दिया एंड फिर उनके जो डिसेंडेंट थे सामंत, वो रूलर बने, who was the ruler of Sambhar, and उनका जन्म हुआ ब्राह्मण फैमिली के अंदर ऑफ वत्स गोत्र।
तो उसके अंदर जो वकपति राज हैं, वकपति राज, वो काफ़ी पावरफुल अर्ली चौहान रूलर माने जाते हैं जिन्होंने प्रतिहार्स को हराया था। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। विग्रहराज सेकंड जो हैं या विग्रहराज जो सेकंड है वो भी अनदर पावरफुल चौहान रूलर हैं। एक नाइन्टी नाइन सेवेंटी थ्री का हर्षनाथ इंस्क्रिप्शन है जो कि इनके कॉन्क्वेस्ट्स के बारे में बताता है। एक इनकी बहुत बड़ी अचीवमेंट चालुक्य रूलर जो मूलराज थे गुजरात के, उनके खिलाफ भी रही। एंड विग्रहराज को फॉलो किया गया फिर दुर्लभ राज के द्वारा एंड गोविंद थर्ड के द्वारा। पृथ्वीराज विजय के अंदर गोविंद थर्ड को वेरी गाटा, वेरी घाट यानी कि डिस्ट्रॉयर ऑफ एनिमीज कहा गया है। फरिश्ता के अकॉर्डिंग, जो फरिश्ता कौन थे, डेक्कन जो सुल्तान थे उनके कोर्ट हिस्टोरियन थे, उनके अकॉर्डिंग गोविंद थर्ड थे जिन्होंने गजनीज को स्टॉप किया था कि वो मारवाड़ के अंदर ना आ सके। So this was about the origin of the Chauhan dynasty of Shakambhari. एक बार दोबारा रिपीट करा देती हूँ कि, अ, प्रॉब्लम्स हैं, डाउट्स हैं। गौरीशंकर हीराचंद ओझा के अकॉर्डिंग ये क्षत्रिय हैं, ख्यात्स के अकॉर्डिंग ये अग्निकुल हैं, अचलेश्वर टेम्पल इंस्क्रिप्शंस के according they are Chandravanshi and doctor Dasrath Sharma के according they are of Brahmanical origin. Bijolia rock edict ये कहते हैं कि जो वासुदेव हैं जिन्होंने सांबर लेक का निर्माण किया, निर्माण किया वही चौहान्स के फाउंडर हैं 551 एडी के आसपास। पहले वो गुर्जर प्रतिहार के वैसल हुआ करते थे, लेकिन बाद में गुवक फर्स्ट ने उनको फ्री कर दिया। उनके जो डिसेंडेंट थे सामंत, वो ब्राह्मण फैमिली में बॉर्न हुए एंड इनमें जो, अ, वकपति राज हैं वो सबसे ज़्यादा पावरफुल अर्ली चौहान रूलर जिन्होंने प्रतिहारास को हटाया, हराया। Then विग्रह राज जो हैं वो दूसरे पावरफुल चौहान रूलर हैं। 973 का हर्षनाथ इंस्क्रिप्शन है जो कि उनकी विजयों के बारे में बताता है। चालुक्य रूलर मूलराज को भी इन्होंने हराया था। विग्रह राज के बाद दुर्लभ राज आए एंड गोविंद थर्ड आए। पृथ्वीराज विजय में ये कहा गया है कि गोविंद थर्ड जो थे वो वेरी घाटा थे, मतलब वेरी घाट थे, डिस्ट्रॉयर ऑफ एनिमीज थे। फरिश्ता के अकॉर्डिंग गोविंद थर्ड ही थे जिन्होंने गजनीज को मारवाड़ आने से रोका था। चलिए अब पढ़ते हैं अजय राज के बारे में। तो अजय राज जो कि गद्दी पर बैठे 1105 में, काफ़ी इंपॉर्टेंट रूलर हैं Chauhan dynasty के। अजय मेरू अजमेर के अंदर जो सिटी है वो इन्होंने ही फाइंड की। Silver and copper coins issue किए गए जिनको अजय प्रिय द्रम्प कहा गया। इनके कॉइन्स पे इनकी जो क्वीन है सोमलवती, उनकी इंस्क्रिप्शन आपको देखने को मिलेगी, मीन्स उनकी छवि आपको देखने को मिलेगी। अजय राज शिव के भक्त थे एंड काफ़ी ज़्यादा टॉलरेंट रूलर थे, बहुत रिस्पेक्ट दी उन्होंने, कोई किसी भी फेथ को फॉलो करे, चाहे जैन को चाहे वैष्णव को, वो सबको रिस्पेक्ट करते थे। अजमेर सिटी के अंदर उन्होंने जैन्स को ये भी परमिट किया कि वो टेंपल बना सकते हैं एंड एक गोल्ड का कलश भी आ, उन्होंने डोनेट किया पार्श्वनाथ टेंपल के लिए। So Ajay Raj was basically religious tolerant person, religious tolerant थे। दोबारा से रिपीट कर देते हैं। थ्रोन पर 1105 में बैठे। अजय मेरू अजमेर जो है वो इन्होंने फाइंड किया। Silver and copper coins issue किए जिन्हें अजय प्रिय द्रम्भ कहा गया। इनकी क्वीन थी सोमलवती जो कि कॉइन्स पे आपको देखने को मिलेंगी। शिव के भक्त थे, टॉलरेंट रूलर थे। जैन हो वैष्णव हो सबको ये रिस्पेक्ट करते थे। एंड जैन्स को टेंपल भी परमिशन दी थी कि टेंपल बना सकते हैं एंड एक गोल्ड कलश भी गिफ्ट किया था फॉर द पार्श्वनाथ टेंपल। चलिए now we will read about Arnoraja. So Arnoraja जो हैं उन्होंने तुर्क्स को हराया था, रूलर्स ऑफ मालवा को हराया था, इनको हराया लेकिन खुद हार गए किससे? कुमार पाल चालुक्य से, जो कि गुजरात के रूलर थे। तो किस किस को हराया? तुर्क्स को एंड मालवा को हराया, लेकिन खुद चालुक्य से ये हार गए। आना सागर जो लेक है एंड जो वराह टेंपल है पुष्कर का, वो अर्नोराज ने ही बनाया है। वो खुद शैव थे लेकिन दूसरे रिलीजन को भी रिस्पेक्ट देते थे। एंड इन्होंने लैंड भी दिया था for the to the followers of Khattargach in Ajmer. I think इसको यही प्रोनाउंस करते होंगे, अगर कुछ गलती हो जाए तो माफ़ करना। देवबोध एंड धर्मबोध दोनों ही इसी टाइम के स्कॉलर्स रहे हैं। चालुक्य से ये हार गए एंड ये इनकी प्रेस्टीज के लिए काफ़ी एक मीन्स सेटबैक रहा। But by defeating the Ghaznavids, means Ghaznavids को इन्होंने हराया एंड मालवा के खिलाफ भी कंपेन किया, तो जिससे इनकी जो प्रेस्टीज थी वो दोबारा से हाई हो गई। Now we will read about Vigraharaj fourth. तो विग्रहराज ने तोमर्स को हराया, दिल्ली की तरफ चले। पहले चौहान रूलर थे जिन्होंने दिल्ली पर विजय हासिल की। इन्होंने जो गजनी के खुसरो थे उसे हराया। जयानक भट्ट ने इनको टाइटल दिया कवि बांधव का। विग्रहराज एंड इनके जो कोर्ट पोइट थे सोमदेव, दोनों ने मिलके हरिकेली जो नाटक है वो कंपोज किया है एंड ललित विग्रहराज कंपोज किया है। इनको क्रेडिट दिया जाता है कि इन्होंने संस्कृत स्कूल भी स्टैब्लिश किया and got inscribed lines from his play Harikeli on the walls. वहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी हरिकेली प्ले की लाइंस। संस्कृत स्कूल को बाद में मॉस्क के अंदर कन्वर्ट कर दिया गया, जिसका नाम आज अढ़ाई दिन का झोंपड़ा, बेसिकली अजमेर जो दरगाह है। विग्रहराज ने बिला बिसलपुर जो टाउन है उसको भी सेटल किया था एंड बिसलपुर लेक भी का भी इन्होंने निर्माण किया। दोबारा से मैं रिपीट कर देती हूँ विग्रहराज फोर्थ के बारे में। तोमर्स को हराया, दिल्ली की तरफ कूच किया, दिल्ली को जीता भी, खुसरो को हराया गजनी के। जयानक भट्ट ने इनको कवि बांधव का टाइटल दिया है। विग्रहराज एंड सोमदेव ने मिलकर हरिकेली एंड ललित विग्रहराज नाटक लिखा। संस्कृत स्कूल इन्होंने इस्टेब्लिश किया जिसपे हरिकेली के आपको लाइंस मिल जाएंगी। इनके स्कूल को, संस्कृत स्कूल को अढ़ाई दिन के झोपड़ा में कन्वर्ट कर दिया गया। बिसलपुर टाउन इन्होंने इस्टेब्लिश किया एंड बिसलपुर लेक भी।
चलिए, तो आज का वीडियो हम इतना ही रखते हैं एंड नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम आगे के जो चौहान्स हैं ऑफ शाकंभरी उसको कवर करेंगे, बिकॉज आई डोंट वांट कि वीडियो लेंदी रहे। इसके साथ साथ आप M C Qs and P Y Qs ज़रूर प्रैक्टिस करिए if you want the result. So M C Qs and P Y Qs ज़रूर प्रैक्टिस करिए, चाहे आप rpsc के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हों। वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। So thank you so much.